किसी ने कहा है कि दर्द एक संकेत है कि आप जिंदा हैं, और समस्या एक संकेत है कि आप मजबूत हैं, और प्रार्थना एक संकेत है कि आप इस दुनिया में अकेले नहीं हैं। एक आश्रम में बहुत बड़े संत रहा करते थे और वो बहुत ज्ञानी भी थे और बहुत धैर्यवान थे। वो किसी पे गुस्सा नहीं करते थे, बहुत ही प्यार से लोगों से बात करते थे, अपने में मगन रहते थे। लेकिन उन्हीं के आश्रम में एक ऐसा भी शिष्य आया जो बहुत ही ज़्यादा घमंडी था, हर बात पे लोगों से लड़ जाता था और सही से किसी से बात नहीं करता था, बहुत गंदे तरीके से बात करता था एक दूसरे से। कुछ समय तो लोग उससे बात करने की कोशिश किए, लेकिन एक समय ऐसा आता है जब आपसे बा, आप बार बार किसी से बात करना चाहो और वो आपसे बहुत गलत तरीके से बात करे तो आप धीरे धीरे उससे किनारा कर लेते हो। तो उससे भी लोग धीरे धीरे किनारा करने लगे और कुछ दिनों के बाद उसको ये एहसास भी हो गया कि हाँ, अब हमसे कोई बात करना नहीं चाहता और मैं अ, अकेला हो गया हूँ, अकेला अकेला फील होने लगा उसको। तो हुआ क्या, फिर जब उसको ऐसा फील हुआ तो वो जो उनके गुरु थे उनके पास जाता है और उनसे बात करता है कि गुरुदेव, काफ़ी समय से मैं देख रहा हूँ कि मेरे व्यवहार के कारण, मेरे जो भाषा शैली के कारण लोग मुझसे बात करना पसंद नहीं कर रहे हैं। आप इतने धैर्यवान कैसे हैं? आपने ऐसा क्या किया है? आप ऐसा क्या करते हैं कि आपको गुस्सा नहीं आता, किसी से चिढ़ नहीं होती, किसी से तकलीफ नहीं होती? आप अपने जीवन का राज बताएं हमको। तो गुरु उनके जो रहते हैं उनसे कहते हैं, देखो मैं क्या करता हूँ ये तो मुझे नहीं पता है और मुझे मेरे जीवन का रहस्य तो सचमुच नहीं पता है, लेकिन एक बात मुझे पता है, वो तुम्हारा भविष्य। तो वो पूछता है कि गुरुजी मेरा भविष्य क्या कहता है, वही बता दें। तो गुरुजी उसके कहते हैं, देखो पुत्र, तुम्हारी एक हफ्ते बाद मृत्यु हो जाएगी, तुम्हारे पास सिर्फ एक वीक का टाइम है। अब वो बहुत मायूस हो जाता है और परेशान भी हो जाता है। अगर इस बात को उस आश्रम के किसी और लोग ने कहा होता, किसी और शख्स ने कहा होता, तो शायद वो इस बात पे यकीन नहीं करता और उससे भी उलझ जाता। लेकिन वो जो जिसके सामने या जिसने उनसे ये बात कही वो बहुत पहुँचे हुए संत हैं, उनकी हर एक बात लगभग लगभग सत्य साबित होती है। तो अब उनकी बात तो झूठा साबित नहीं हो सकता। तो वो अब उसको ये एहसास हो गया कि अब सचमुच मेरे पास सिर्फ एक सप्ताह का समय है। अब जब उसको ये एहसास हुआ तो लग, लोग अब उससे कुछ भी बात करते थे तो वो गुस्सा नहीं होता था या चिढ़ता नहीं था, लोगों से प्यार से बात करता, क्योंकि उसको एहसास हो गया था अब जीवन उसका कितने दिन का है, एक हफ्ते का बचा है। तो अब वो चाहता था कि अब किसी से न वैर न किसी से दुश्मनी करके चला जाए, अच्छे से बात करता था लोगों से। और यहाँ तक कि जिससे जिससे उसने गुस्से में बात की थी, जिससे जिससे उसने मारपीट की थी, वो उनसे भी जाके उस बात के लिए क्षमा मांगने लगा।
जिससे मिलता उससे कहता है कि मैंने आपके साथ अगर कोई गलत गलत बात की हो तो आप मुझे माफ़ कर दें, अगर मुझसे कोई भूल चूक हुई हो तो मुझे माफ़ कर दें। धीरे धीरे उसको ये एहसास होने लगा कि नहीं, अब अब हम मतलब लोगों से गुस्सा नहीं रह सकते। धीरे धीरे समय भी बीतता गया, एक हफ्ते लगभग बीत गए और आखिरी जब दिन हुआ तो वो गुरुजी के पास जाता है और गुरुजी से कहता है कि गुरुजी आज तो मेरे जीवन का आखिरी दिन है, आपको भी मैं धन्यवाद देना चाहूँगा कि आप आप जैसा गुरु मेरे जीवन में आया। और उनसे कहता भी है कि गुरु आपके चरण में ही मैं अपना आखिरी दिन बिताना चाहता हूँ। तो उसके जो गुरु थे उसको अपने पास बैठाते हैं और उससे पूछते हैं, ये तुम्हारा एक वीक कैसा रहा? तो बोला सब कुछ सही रहा गुरुदेव, किसी से कोई बैर नहीं, किसी से कोई दुश्मनी नहीं, किसी ने मुझे बुरा भला भी कह दिया तो मैंने उलट के उनको जवाब नहीं दिया और मन में बहुत शांति थी इस वीक। तो उसके गुरुदेव कहते हैं कि तुमको एक बात बता दूं बेटा कि जो तुम मैंने एक भविष्यवाणी की थी वो असल में भविष्यवाणी झूठी थी, वो सिर्फ तुमको एहसास दिलाने के लिए था कि जीवन कैसा होता है और मैं इस सब चीज़ों से कैसे ऊपर उठा हूँ, मैं धैर्य के साथ कैसे रहता हूँ, मैं किसी से ऊंची आवाज़ में क्यों नहीं बात करता हूँ, मैं किसी से झगड़ा क्यों नहीं करता हूँ, कोई मुझे कुछ कह भी देता है तो मैं चुपचाप सुन कैसे लेता हूँ। इसका यही कारण है कि मैं ये मानता हूँ कि मेरा जो जीवन है इस बस इसी क्षण के लिए है, मैं अगले पल ही मैं मर जाऊँगा या मृत्यु को प्राप्त कर जाऊँगा। जब मुझे पता है कि अगले क्षण मैं मरने वाला हूँ तो मैं किसी से दुश्मनी क्या करूँ। तो जीवन का यही रहस्य है, समझना है कि नहीं? जो हम इतना परेशान रहते हैं, जो हम इतना दुखी रहते हैं, एक दूसरे से उलझते रहते हैं, एक दूसरे से अनेक अनेक कारणों के लिए उनसे झगड़ा करते हैं, मारपीट करते हैं और उसको दबाने और अपने आप को सुपीरियर घोषित करने की कोशिश में लगे रहते हैं। तो अगर तुम तुमको ये सत्य पता हो जाए कि एक दिन सबकी मृत्यु होती है तो तुम अपना जीवन अच्छे से व्यतीत करने लगोगे। बात समझ में आई? तो गुरुदेव उससे कहते हैं जाओ बेटा, मृत्यु तो एक दिन आनी है, लेकिन जब तक मृत्यु नहीं आती अब तुमने सीख लिया है जीवन का रहस्य कि कैसे सुखी और कैसे प्यार से रहें, अब तुमको कोई तकलीफ नहीं होगी। इस कहानी का यही शिक्षा भी था। तो इसी के साथ एक बार फिर मैं तुमसे कहना चाहूँगा कि मस्त रहो, स्वस्थ रहो और शिक्षित बनो।